सबसे पहले सबसे पहला पॉइंटर मैं इस तरफ से शुरू करूंगी। हाँ, एक तो मुझे घुस के यहाँ जाना। ओके, जो पहला मौजू है हमारा, महफिल का मौजू है, वो यहाँ आएगा अभी। ओके, खुल गया पूरा पूरा। ओके, मैं पढ़ देती हूँ, इधर आके मैं पढ़ लेती हूँ।
नई नस्ल के मुताबिक हर वक्त की रोक टोक वबाल जान।
यही रोक टोक
नई नस्ल के मुताबिक हर वक्त का की रोक टोक, हर वक्त का रोक टोक नहीं, हर वक्त की रोक टोक वबाले जान, जबकि जबकि बड़ों के मुताबिक यही रोक टोक है कामयाब जिंदगी का राज।
राज।
हाँ जी, क्या पॉइंटर आएगा मुझे किधर से, क्या कहते हैं आप?
मैं बहुत रोक टोक वाला बंदा हूँ।
अच्छा, हाँ,
बहुत, लेकिन सही बात पे।
अच्छा,
और पूरी उसकी दलील भी दे दूंगी, बताऊंगी वजह कि ये ऐसे ये ऐसे ऐसे।
हाँ,
और फिर जो भी रिएक्शन सामने वाला है, क्योंकि मेरी बेटी तो एक ही है, बहन भाइयों के बच्चे साथ रहे, मेरी शादी भी लेट हुई, बच्ची भी बहुत लेट हुई, उन बच्चों को ही इतना पाला, मैं ही रोक टोक करती थी, मैं ही उन्हें डांट रही हूँ, लेकिन साथ में उन्हीं की पैम्परिंग भी करना, लाड भी करना, क्योंकि लाड से जो हम हमेशा कहते हैं कि आप इतने लाड ना करें कि बच्चा बिगड़ जाए, तो वो बिगड़ने की सोच वो हमारे जहन में होती है, बच्चा बिगड़ता पता नहीं आप लोग अग्री करेंगे कि नहीं।
हाँ, हाँ, कि बच्चे बिगड़ जाए। हाँ, हाँ, आपको लगता है आप लोगों को, आप लोग अग्री करते तीनों?
मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह होता है कि आ, हाँ,
नहीं, रोक टोक तो बहुत ज़रूरी है, बच्चे को क्या पता।
हाँ हाँ, आप बोले भाई।
लेकिन एक एज होती है ना बच्चों की भी, तो एक एज होती है ना जिसमें आप उनको समझा सकते हैं।
हाँ
एक वक्त आता है कि बच्चे बड़ों को समझा रहे होते हैं।
हाँ,
नहीं तो यहाँ तो इमेच्योर बच्चों की बात करें ना, लेकिन बच्चा बच्चा ही रहता है, अब वो चाहे टीनेजर हो, बीस,
हाँ, या वो बच्चों का बाप भी बन जाए, मुझे कभी कभार ऐसा लगता है,
हाँ हाँ, बिल्कुल ऐसा ही होता है। नहीं जी, बिल्कुल ऐसा ही है।
बहुत सी चीज़ें बतानी पड़ती हैं।
है ना?
बिल्कुल,
अपने माँ बाप के आगे तो सारे बच्चे होते हैं, चाहे खुद भी माँ बाप बन जाएं।
आप क्या कहते हैं?
<chuckles>
मैं समझता हूँ आजकल की जनरेशन जो है वो उनको रोक टोक जो है ज़रूर रोक टोक करनी चाहिए, I totally agree with that.
हम्म,
लेकिन रोक टोक का अब वो तरीका नहीं रहा जो हमारे पेरेंट्स ने हमारे साथ किया है,
तरीका बदल गया।
हाँ
लेकिन
तरीका बदल गया है।
बिल्कुल,
रोक टोक होनी चाहिए।
रोक टोक होनी चाहिए, अगर वो नहीं होगी तो फिर जाहिर है फिर तो आप
बिल्कुल।
अच्छा बुरा तो आपने समझाना है ना, बड़े होने का क्या फ़ायदा कि
एक खुदरो पौधे की तरह नहीं बढ़ सकते।
हाँ
आप अपने एक्सपीरियंस से सीखते हैं ना कि आपने ज़िंदगी का एक हिस्सा गुजारा है, उसमें आपका बैड और गुड जो भी आपके साथ हुआ है, वो आप अपनी नई नस्ल को, अपने बच्चों को या कोई भी ऐसा हो तो आप उनको बताते हैं भाई
हाँ हाँ।
नहीं
ये ऐसा होगा तो ये भी गलत हो सकता
अच्छा, एक जुमला
देखिए निदा,
है, तो ऐसा हो सकता है, ये सही हो सकता है।
अक्सर होता है इस तरफ से आता है, हमने धूप में बाल सफेद नहीं,
बेसिकली
हाँ।
नहीं, बेसिकली
आपके तो मैं जवानी से बाल सफेद देख रही हूँ, ये क्या चक्कर है?
देखिए ना, basically there is no shortcut to experience.
हाँ,
एग्जैक्टली।
तो जो हमारा तजुर्बा इनका कैसे हो सकता है?
अच्छा भाई, तुम लोग क्या कहते हो? चलो भाई, यहाँ फायरिंग शुरू हो गई है तुम लोगों पर, तो तुम जवाबी कार्रवाई करो।
अच्छा, मुझे लगता है मुझे लगता है कि सिर्फ छोटे बच्चे नहीं, हम लोग जो हम लोग की एज के बच्चे हैं जो बाहर निकल के कमा रहे हैं और फिर जो बाहर निकल के दुनिया को देख रहे हैं, I guess उनका एक्सपोजर भी ज़्यादा बेहतर इस तरीके से होता है because they are facing the situations every day.
हाँ,
और वो हर नया इंसान से मिल रहे हैं, उसके बिहेवियर को जज कर रहे हैं, फिर अपने आप को बचाते हुए, सिक्योर करते हुए जब आगे सक्सेस हासिल कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि हम जैसे जो यंगस्टर्स हैं उनका भी एक्सपोजर जो है वो it's not comparatively इतना ज़्यादा नहीं, लेकिन होता है, तो वो अपने लिए अच्छा बुरा डिसाइड कर सकते हैं।
हाँ। हाँ।
कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारी अम्मी घर बैठी हुई होती हैं, उनको नहीं पता कि रियल लाइफ में हम लोग क्या सिचुएशन फेस कर रहे हैं।
तुम्हारी एज में अक्सर जुमला भी आता है, अम्मी आपको क्या पता।
बिल्कुल आता है, अम्माओं को कुछ नहीं पता, आपको क्या
अम्मियों ने सुना होगा ये।
नहीं नहीं, अम्मी को सब कुछ पता है, लेकिन <laughs> मैं ये कभी कभार कहती हूँ कि अम्मी वो जो वहाँ पे हो रहा है ना वो आपको नहीं पता, वो मुझे पता है, because I face this situation every day, तो मैं बेहतर इसका डिसीजन ले सकती हूँ। आप जो है
नहीं, सॉरी कमल, मैं यहाँ पे आपकी बात को यहीं पे टोकूंगी।
अब ये क्या कहता है दानियाल, पहले इन लोगों की सुन लेना पूरी कहानियां, फिर हम जवाबी।
हाँ, इनका पहले सुन लें। अच्छा चलो
हाँ भाई दानियाल, तुम डरो नहीं, तुम्हारी अम्मा नहीं देख रही शो।
मेरी अम्मा मुझे आपसे डर लग आ, नहीं, मुझे आ, मुझे ऐसा लगता है कि हर चीज़ का एक वक्त होता है।
हाँ।
और आ, क्योंकि जैसे आप लोगों ने बोला कि माँ बाप के लिए उनके बच्चे तो हमेशा बच्चे ही रहते हैं, तो वो ज़रूरी थोड़ी है कि वो बच्चा चाहे वो किसी का बाप बन जाए वो तब भी बच्चा रहे, क्योंकि जो हम लोग हैं, जो हमारी सोसाइटी है, उसमें रोक टोक सारी ज़िंदगी रहती है। और ये बात कि हम गवाह रहे हैं और सारी जनरेशन्स का ये मसला आया है कि चाहे बच्चा दो बच्चों का बाप बन जाए लेकिन रोक टोक वैसी ही है जैसे वो बच्चा बारह साल का है। तो वक्त बदल रहा है और बहुत सारी चीज़ें बदल रही हैं, क्योंकि पुराने वक्तों में जो बच्चे हमारी उम्र के थे वो शायद इस तरह काम नहीं करते थे जिस तरह अब हम कर रहे हैं। बिल्कुल हमारे माँ बाप
बेटा, हर दौर में बच्चे काम करते हैं, ये ना कहें कि उस दौर में काम नहीं करते थे।
भाई हमारे अब्बू तो बताते थे।
मैं अठारह साल की उम्र से धक्के खा रहे हैं,
यही वाली जो बात है ना हमारे माँ बाप की कि हम कश्तियों पे तैर के जो स्कूलों में गए हैं, पहाड़ों के नीचे से कायदे आज़म के साथ वाला जो पोल था उस पे हम बैठ के पढ़ते। ये सारी बातें तो हमने भी लिखी हुई अपने बच्चों को बोलने के लिए।
हाँ,
ऐसा देखिए, सच्चाई यही है कि रोक टोक मैं समझता हूँ कि आज की जनरेशन को अगर आप चाहते हो कि आपके आपके जो अपने बच्चे हैं वो आपके साथ ओपन रहें और सच्चाई रखें, तो आपको उनको एक लेवल ऑफ इंडिपेंडेंस देना पड़ेगा।
हाँ,
क्योंकि जितनी मैंने ये अपने एक्सपीरियंस में देखा है, वो माँ बाप जो अपने बच्चों को सबसे ज़्यादा रोक टोक करते हैं, सबसे बेहतरीन झूठे बच्चे वही निकलते हैं।
हाँ।
बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम, मुझे कहते हैं जी हिरा मानी। Subscribe करें YouTube चैनल अगर आप ए आर वाई के ड्रामे देखना चाहते हैं, और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you.